हेलो और वेलकम टो शोमिश एप यूट्यूब चैनल आज एक बहुत ही अच्छा उपर्चुनिटी के बारे में बात करने आया है फिर से यह मिनिस्ट्री डिफेंस मिनिस्ट्री जो है उसके तरफ से आर्मी ओडनेस कोर्प सेंटर के तरफ से यह पोस्ट है लाइक ट्रेट्स मेंट का एसल एस फायर मेंट का बहुत ही ज़्यादा ना है हर चीज के बारे में हम बात करेंगे थोड़ा से पहले में एक वेबसेट दिखा देता हूं जहां से हमें यह पोस्ट्रीकेशन मिला है वो है आर्मी ओर्डनेस कोर्प सेंटर का वेबसाइट сказал यह उसका जो लिंक है वो भी बता दे रहा हूँ ए-o-c-r-e-c-r-u-i-t-m-e-n-t-dot-g-o-b-dot-in तो इस पे जाएंगे तो आपको जो लेटेस निउस है इसमें आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा अभी हम नोटिफिकेशन में चले जाते ताके हम डिटेल्स में बात करते रहें आपको सारे जानकरी इस पे मिल जाएगा ताके आपको बार-बार इस पे गोथ ठोना करना पड़े इस पे आप देख सकते हो कि किस तरह का एवेलिबिलिटीज है किस तरह का रिजर्वेशन से और पे स्केल कैसा है सारे चीज़े देख सकते हो आगे बढ़ेंगे तो इस पे एक चीज दिखाए दिया उनलोग ने दिखा दिया अक्चुली कि किस के लिए किस तरह का जो फंक्शनल डिसेबिलिटीज है और केटेगरीज अब डिसेबिलिटीज है वो सारे चीज़े दिखा दिया उनलोग ने ताके जिन लोग को माल दिजिए इस तरह का डिसेबिलिटी है तो मतलब वो थोड़ा से दिक्कत हो जाएगा फंक्शनल रिकॉर्मेंट क्या है एस मतलब सिटिंग चाहिए ताभी किसी को जाएंगे तो रिजन वाइस किस तरह का वेकंसी से वो सारे चीज़े दिखा दिया उनलोगों ने इस्टर्न में वेस्टर्न में नॉर्दर्न में यह थोड़ा सा पॉस्ट करके भी देख सकते हो मैं इस पर ज्यादा डिटेल्स पर नहीं जाता हूं वीडियो लंबा हो पॉस्ट के लिए हर्एश्रा साल से 25 साल थक का बीच में होना चाहिए और मेट्रिक पास होना चाहिए और एक इंपॉर्डन चीज़ आयइएा बोनाचियर कोई पर्ट्रेइड में ठीक और फार्मेन हैं तो कोई दिकत नहीं है जो ч्सिट कंत शाल होंगे तो सफिशिंट औ और ये ये जो जो ये आया है क्या बोले नोटिफिकेशन जो आया है वो जिस डेट में आया है ना उस डेट से 21 दिन के अंदर ये हमें एप्लिकेशन करना चाहिए तो ये डेट मेरे को जितना पता ही आज का ही कल का डेट है चार फेबुरारी के डेट होना चाहिए तो उसी से आपको apply करना चाहिए और थोड़ा से नीचे जाके हम देख लेंगे कुछ और डीटेल्स मिल जाए तो ठीक है और अगर बात करेंगे इसमें relaxation का SCHT के लिए 5 साल का relaxation है OBC के लिए 3 साल का है अगर physically disabled है तो उसके लिए 10 साल का है अगर OBC है तो 13 साल का हो जाएगा SCHT तो 15 साल का हो जाएगा क्योंकि additional हो जाएगा एक सर्विसमें के लिए भी और भी बाकी सारे जो भी relaxation है उसके बारे में भी इधर बात किया गया है तो प्लीज एक बार आप पॉस्ट करके देख लिजिएगा और एक सर्विसमें क्या है यह सारे चीज़े बताया गया है इसका भी details में नहीं जाता हूँ वो generally आप लोग को बता है तो इसे ज़्यादे details में नहीं जाता हूँ online application करना होगा यह चीज़े बता दिया मैं दिखा दूँगा आप लोग को कैसे application करना है कहा जाके apply करना है वो सारे चीज़े मैं दिखा दूँगा ठीक है और इस पर आप लोग जब apply करेंगे उससे पहले आप लोग के पास कुछ important चीज़े रहना चाहिए कैसा चीज जैसा ID proof रहना चाहिए तो ID proof में क्या क्या चीज allowed है यह सारे चीज इस पर बताया गया है और फाइल का जो size कितना होना चाहिए वो भी बता दिया गया है लेटेश पासपोर्ट साज फोटोग्राफ होना चाहिए वो कितना size का होना चाहिए सारे चीज़े बता दिया गया है और ऐसा नहीं कि वो फोटो में आप छोटा सा दिखाई दे रहा है ऐसा नहीं 70% फोटो में आप रहना चाहिए और class 10 का जो passing certificate है वो भी चाहिए वो भी 30 to 50 का चाहिए सारे चीज़े पहले से रेडी रखी है ताके जब आप जाएंगे ना तुरंत कर सकते हो ठीके और एक important चीज़ बताया गया है के candidates are required to submit the online application form and take a printout of the application form and e-acknowledge for future reference यह generally है कभी भी आप अगर apply करेंगे तो please print out लेके रखिएगा कब उसका जरूरत आजाए अब बोल नहीं सकते हो ठीके और यह एक important website है जो मैंने बता दिया था ठीके aocrecruitment.gov.in यह बहुत important website है और जो आप exam center choose करेंगे वो first come first services में होगा कोई अगर exam center में thousand लोग की exam दे सकते और आप thousand one बन गे तो आप उदर apply नहीं कर सकते हो मगर system automatically आपको दूसरा कोई center दे देगा इसलिए ज़्यादा देर नहीं करना चाहिए आपको अगर apply करना है तो जल्दी से जल्दी please apply कर लिजिए और यह बहुत अच्छा चीजी इस notification में सारे चीजे बता दिया गया है कि physical test में क्या क्या चीज होगा सारे चीजे बता दिया ताकि आपको सारे चीज बता चल जाए female के लिए क्या है male के लिए क्या है यह सारे चीजे बता दिया गया tradesman के लिए कैसा है fireman के लिए कैसा है यह सारे चीजे बता दिया गया please please pause this video and watch this thing read this thing so that you will understand it well और दूसरा चीज अगर हम बात करेंगे written test का भी सारे details एक ही notification में बता द देखेंगे general intelligence and reasoning से 50 questions आएगा 50 marks का और duration total मिलेके किता duration होगा वो भी बता दिया गया और numeric aptitude से आएगा general English से आएगा general awareness से आएगा ठीक है और इसमें important चीज यह है कि इसका जो syllabus है ना इसको पुरा details में भी बता दिया गया है general intelligence and reasoning में किस तरह का चीज आएगा वो सारे notification है और general English में भी कैसे किया आएगा सारे चीजे बता दिया गया तो आपको generally जो इस तरह का notification आता है इसमें ऐसा ही करते कि इन लोगोंने details में बता देते ताकि बार बार नया नया notification देना ना पड़े ठीक है और अगर थोड़ा सा आके जाएंगी इतना important चीज तो है नहीं ज आपका जदद समय नहीं लूँगा और very very less time में मैं यह चीज बता दूँगा अगर यह website में जाएंगे जो कि मैंने दिखाया था ठीक है aocrecruitment.gov.in तो इस पे जाएंगे तो आपको तो notification तो मिली जाएगा और साथ में यह side में आप देखिए login का जागा है आप इधर क्या कर प्लीज क्लिक करने से आपको तुरंद यह login कर सकते हो आपके username, password से बट आपके अगर नया तरीका से आपको अगर account create करना है तो आपको create new account में क्लिक करना है जैसे new account में क्लिक करेंगे तो यह registration form आए जाएगा इससे आपको registration number बगड़ा मिल जाएगा username, password सारे चीज़े हो ज देके submit कर दीजिएगा आपके पास आजाएगा आपका registration जैसे registration हो जाएगा मैं back कर रहा हूँ आप confused मत हो जाएगे आपको login करना है फिर से उसी जगह में click करना है जहां से sign up की हो जहां से registration की हो उधर जाके फिर से login में जाना है आपको username, password देके login करना है ठीक है उस पे वो जो login करेंगे उस पे भी आप बहुत कुछ कर सकते हो ठीक है और इधर और एक चीज़ है online application करके भी है online application में भी जाएंगे तो आपको ultimate अलग से कुछ करने को नहीं मिलेगा same to same वो login ही करना है आप login कर लेंगे जैसे करेंगे आपको अंदर जाके सारे चीज़े मिल जाएगा बहुत ही easy है आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा मगर जो पहले बताया था ना सारे चीज़े आप प्लीज रेडी रखिए ठीक है सारे चीज़े रेडी रखिए इधर एक apply करके button दिया गया है वो button से कुछ होगा नहीं है वो दबाने से भी कुछ नहीं होगा तो better है य यह जगा use करना है ठीक है और in future results बगड़ा सारे चीज़े मिल जाएगा और इस पर थोड़ा सा ना यह जो जगा है वो थोड़ा सा देख लिजिएगा प्लीज इस पर सारे जो last date किया है यह सारे चीज़े इसमें बता दिया गया है ताकि आपको जाद बाद में ज्यादा ध opportunity है प्लीज apply कीजिए अभी से apply कीजिए बात के लिए प्लीज वेट करके मत बिठिए क्योंकि इस तरह का website में बात में पुरा प्रशार आ जाता है ठीक है तो बात में apply करना के लिए थिक्कत हो जाता है यह आप लोग को पता है अच्छा से पता है ठीक है और यह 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 जो होती अच्छा होता है डेट डेट तो बता दिये गए बट ओके फ्रॉम 6th February 2023 से 26 February 2023 तक यह बहुत ही अच्छा है यह किस दिन जो है यह किस दिन के अंदर आप कर सकते हो बहुत ही अच्छा आप लोग के पास sufficient time है प्लीज do apply और एक इंपोर्टन चीज प्लीज तो मोटिवे भी अप इस्टॉल कर सकते हैं उससे बहुत सारे free of cost, mock test, current affairs, daily gk, daily job news बहुत सारे चीज आपको continuous ने मिलते रहेगा थैंक यू very much for watching this video